दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इमोशनल हो जाते हैं trading करते हुए। आज मैं आपको कुछ ऐसी स्ट्रैटेजी शेयर करूंगा जिन स्ट्रैटेजीज को यूज करते हुए आप इमोशनल trading से दूर हट जाओगे और आपके जो रिजल्ट्स हैं ना वो खुद ब खुद ग्रो करने चालू हो जाएंगे, जिन रिजल्ट्स को आप हमेशा अचीव करना चाहते थे। देखो, सबसे पहली बात आती है जब हम बात करते हैं trading की, तो trading के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लाइक हम इंट्राडे ट्रेड करते हैं, काफ़ी लोग होते हैं स्कैल्पिंग करते हैं, लाइक मिनट की कैंडल के ऊपर काम किया जाता है। काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि कह सकते हो आज बाय किया कल को सेल करेंगे। काफ़ी लोग हैं जो पोजिशनल ट्रेड करते हैं, काफ़ी लोग हैं जो स्विंग ट्रेड करते हैं। अब ये सारी की सारी जो trading स्ट्रैटेजीज है ना, लाइक ये सारी स्ट्रैटेजीज डिपेंड करती है आपके माइंड के ऊपर कि आप किस तरीके के पर्सन हो। देखो, काफ़ी सारे लोग होते हैं उनको बहुत ही ज़्यादा क्विकली काम करने में मजा आता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो लॉन्ग टर्म में वर्क करना जानते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि कह सकते हो इंट्राडे अच्छा करते हैं। ये सारे के सारे जितने भी मैंने आपको trading स्टाइल्स बताए हैं ना, ये डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स के लिए होते हैं। अगर सोचो आप एक डॉक्टर के पास जाओगे और वो सबको एक ही दवाई देना शुरू कर दे कि भाई तू भी ये खा और तू भी ये खा और तू भी ये खा, ऐसा नहीं हो सकता। इसी तरीके से अगर आप मार्केट में आओगे तो मार्केट में भी आप लोगों के लिए डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं। उस तरीके से आपको खुद से आइडेंटिफाई करना है, भाई मेरी प्रॉब्लम ये है तो मुझे क्या करना चाहिए, या मेरी प्रॉब्लम ये है तो मुझे क्या करना चाहिए। आज मैं आपको यही चीजें एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। आपके माइंडसेट के अंदर जो प्रॉब्लम्स है ना, जो आप सोचते हो कि मैं सब कुछ कर सकता हूं, भाई ऐसा नहीं हो सकता। आपको खुद से ये चीज नोटिस करनी है कि आपको लॉस होने के कारण क्या है। मैं फिर बोलूंगा, एक डॉक्टर के पास आप जाओगे तो वो सबको एक जैसी दवाई नहीं दे सकता। यही चीज यहां पे इंप्लीमेंट होती है। आपके माइंड में क्या प्रॉब्लम है। बहुत सारे लोग मैं देखता हूं जिनकी एज कह सकते हो 50 प्लस है, तो वो लोग बहुत ही शांत होते हैं। उनको पता है पैसा कमाना जेन्युइन तरीका कैसे होता है, उनको पता है कि पैसा कमाना एक स्लो प्रोसेस होता है, ऐसा नहीं है कि रातों रात करोड़पति बन जाए। उनका कहना है कि हम शांत होकर काम करना चाहते हैं। ऐसे ही अगर कोई इंसान आता है मेरे पास 20 प्लस, तो उसको यह लगता है कि एकदम से करोड़पति बनना है। ये बताओ स्कैल्पिंग कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या चीजें करनी चाहिए, कौन सी स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करनी चाहिए। तो मेरे भाई, आप जिसकी एज 50 प्लस है और आप जिसकी एज 20 प्लस हुई है, इन दोनों के अंदर डिफरेंस पता है कहां पर है? माइंडसेट के अंदर। वो सोचने की क्षमता लाइक इस इंसान के पास काफी ज्यादा है, तो ये इंसान इंट्राडे में ना काम कर कर ये काम करेगा positional trade, swing trade, like option selling. और ये इंसान कोशिश करेगा कि मुझे भाई तुम कुछ ऐसा बता दो कि एक मिनट की कैंडल पे भी काम कर लूं, जिसको कि स्कैल्पिंग बोलते हैं। अब इन दोनों चीजों को समझने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है आपको करना क्या चाहिए। आप पहले डिसाइड कीजिए कि अगर आपकी एज 20 है या आपकी एज 50 है, यहां पर एज कोई खास फैक्टर नहीं होता। जो आप बिजनेस करने जा रहे हो ना, trading जिसको बोलते हैं, trading के अंदर ना तो आपकी एज देखी जाती, ना ही यहाँ पे देखा जाता कि भाई आप किस पर्टिकुलर जगह से हो, कोई मतलब नहीं है। आपकी साइकोलॉजिकल थिंकिंग, आपके सोचने की क्षमता हो सकती है। अभी जो मैं बातें कर रहा हूं, एक 50 साल वाले इंसान की बातें कर रहा हूं कि यार ये बंदे को बातें कैसे पता लगी, पता लगी एक्सपीरियंस के बेस पर। हो सकता है एक बहुत 50 साल वाला इंसान बच्चों वाली बातें करता हो, बीस साल वाले बच्चे की तरह कि भाई मैं ऐसा भी कर जाऊंगा। समझ रहे हो, ये डिफरेंस है टोटली माइंडसेट का। अब आप अगर ट्वेंटी इयर्स के हैं तो आपको क्या करना चाहिए, और अगर आप फिफ्टी इयर्स के हैं तो मेरे भाई आपको क्या करना चाहिए, जरा ये स्ट्रैटेजीज ढंग से समझ लो, क्योंकि ये चीजें बहुत मुश्किल से पता लगती हैं। क्यों समझो, आप जब नए हो तो आपके पास में सबसे पहले कम अमाउंट होगी, लाइक आपके पास में जो फंड है वो बहुत ही कम होगा। लोगे किससे आप? अपने पापा से, मम्मी से या फैमिली मेंबर में से trading के लिए। मैं आपको बोलना चाहूंगा जो ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव वाली एज है ना, अगर आप इसके अंदर केवल और केवल ट्रेड आइडिया, लाइक जो आप काम कर रहे हो कैसे काम करना चाहिए, नॉलेज गेन कर लेते हो, क्योंकि ये नॉलेज जो अचीव करोगे ना आप, ये आपके आने वाले पचास साल को डिसाइड करेगी कि आप पैसे के प्रति कैसे सोचते हो। ये बात क्लियर कर लेना, पैसे के प्रति सोचते कैसे हो, ये बात समझते हुए नहीं समझते हो कि पैसे से पैसा कमाया जाता है, पैसे को काम पे लगाकर पैसा कमाया जाता है, ना कि पूरी जिंदगी पैसे के लिए अपने समय को बेचा जाता है। जितनी जल्दी आप ये कॉन्सेप्ट समझ जाओगे ना भाई, आप लोग आने वाले अपने लाइफ के अंदर बहुत ज्यादा अचीवमेंट कर पाओगे। यही बात आ जाती है कि अगर आपकी एज कम है तो आपको करना क्या चाहिए। आप क्या करोगे, बहुत ही कम अमाउंट के साथ में, लाइक फंड कम है तो अमाउंट भी कम ही होगी, आपको फोकस करना चाहिए कि उन स्ट्रैटेजीज को बैक टेस्ट किया जाए, उन स्ट्रैटेजीज को चेक किया जाए जहां पर आपको प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई हो। लोग करते कहां पर है, सबसे गलती यहां पे यह होती है कि ये लोग उतर जाते हैं स्कैल्पिंग। स्कैल्पिंग करने पर, स्कैल्पिंग मतलब जो एक मिनट की कैंडल के ऊपर काम किया जाता है, या फिर इंट्राडे करने पर जहां पर इनको लॉसेस देखने के लिए मिलते हैं, प्लस इनके बैंक अकाउंट में पैसा तो आए ना आए वो अलग बात है, बट इनके माइंड के अंदर एक एक्सपीरियंस पिक्चर क्लियर हो जाती है कि यार मैं तो जब भी ट्रेड करता हूं लॉस ही देखता हूं। समझ रहे हो, ये प्रॉब्लम ना आए, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर आपको बार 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 प्रॉफिट्स होंगे ना, ये बात ध्यान रखना, तो ये प्रॉफिट वाली बातें आपके माइंड पे जब जाएंगी, आपके माइंड पे एक पिक्चर बन जाएगी, मैं ये चीज कर सकता हूं। और पिक्चर बनने का मतलब होगा कॉन्फिडेंस, जो कि मार्केट में आपको कोई भी नहीं दे सकता, कोई कॉलेज नहीं दे सकता। ये कॉन्फिडेंस तैयार होता है जब आप काम करते हो और आप फील करते हो यार मैं प्रॉफिटेबल हो पा रहा हूं। तो मेरी एडवाइस इन पर्टिकुलर एज वाले बंदों के लिए केवल इतनी ही रहने वाली है कि भाई जो भी आप चीज कर रहे हो ना, उस पर ऐसे फोकस करो कि मैक्सिमम ट्रेड्स हमारी पॉजिटिव जाए। और पॉजिटिव जाने का तरीका बड़ा सिंपल सा होता है। अगर आप यहां पर इंट्राडे से स्टार्टिंग करोगे, आप स्कैल्पिंग से स्टार्टिंग करोगे, जो कि एक प्रोफेशनल भी करने में घबराता है, तो भाई यहां पर आपके लॉस होने के चांसेस हाई हैं। आपको करना क्या चाहिए, मैक्सिमम टाइम स्विंग ट्रेड पे फोकस करना चाहिए, ऑप्शन सेलिंग पे फोकस करना चाहिए, ताकि आपकी ट्रेड जो आपने की, दस ट्रेड की तो दस में से अगर आठ पॉजिटिव गई ना, तो आपके माइंड में एक पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि भाई मेरे पास में एक ऐसा कैरियर भी अवेलेबल है जिसके अंदर मैं इजीली अपने आप को कंटिन्यू कर सकता हूं, जहां पर मेरा पैसा मेरे पैसे को कमा कर लाएगा। I wish ये बात क्लियर हो गई होगी। Then अब बात करते हैं उन इंसानों की जो बेचारे अभी फिफ्टी प्लस हो चुके हैं और उनको लगता है कि यार हमें थोड़ा लेट पता लगा। रीजन बड़ा सिंपल सा हो सकता है, उनकी फैमिली कंडीशन में ट्रेडिंग अलाउ ना होती हो, उनको उस चीज़ की कभी नॉलेज दी ना गई हो, उनके आगे ऐसे लोग आए ना हो कि भाई जो लोग ट्रेडिंग करते हैं। अगर मान लो आप यूट्यूब से वीडियो देख रहे हो तो आपको पता लगेगा कि भाई यहाँ पे कैसे काम किया जाता है। सोचो यूट्यूब ही ना होता, आपके हाथ में फ़ोन ही ना होता, तो आपको कैसे पता लगता कि ये लोग भी क्या काम कर सकते हैं। फिफ्टी प्लस एज वाले इंसान के अंदर कुछ खा अच्छी बातें होती हैं और कुछ गलत बातें भी काउंट होती है, मैं दोनों बता देता हूँ। अच्छी बातें ये काउंट होती है कि उनके माइंड में स्टेबिलिटी होती है, उनको पता है कि मनी अर्न करना, मनी अर्न करना कितना इंपॉर्टेंट है, पैसे को कमाया कैसे जाता है, पैसे को इन्वेस्ट कैसे किया जाता है। इन्वेस्ट मीन्स लाइक उनको शेयर मार्केट का नॉलेज ना हो, बट इतना ज़रूर पता है कि उन्होंने अगर पाँच सौ रुपये कमाए हैं और वो दिन में पाँच सौ रुपये कमाते हैं और अगर वो पाँच सौ रुपये गवा देते हैं तो उन्होंने पाँच सौ रुपये नहीं गवाए हैं, उन्होंने अपना एक दिन पूरा का पूरा अपनी ज़िंदगी का गवा दिया। तो इस वजह से थोड़ा सा स्टेबल वे में रहकर काम करना पसंद करते हैं। अब बात आती है अगर ये इंसान ट्रेडिंग करने के लिए आते हैं तो ट्रेडिंग करने के लिए इनके अंदर कुछ नेगेटिव बातें भी होती हैं। ये कहते हैं भाई हम बहुत ही ज़्यादा लेट हो चुके हैं, ठीक, हम लोग सीख नहीं पाएंगे। क्यों नहीं सीख पाएंगे? क्योंकि आजकल टेक्निकल चीज़ें बहुत यूज़ होती है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं भी अपने लाइक सेकंड ईयर तक, लाइक अपनी कॉलेज के अंदर सेकंड ईयर तक मैंने सोलह सौ पचास नोकिया सोलह सौ पचास फ़ोन को यूज़ किया, ठीक है। देन उसके बाद में इतनी ज़्यादा चेंजेस काउंट हुए हैं कि अब बात की जाए तो ये फ़ोन लाइक इससे बहुत गुना अच्छे फ़ोन तक शिफ्ट होने के बाद में टेक्नोलॉजी को, चीज़ों को यूज़ करते हुए आज बात ऐसी आ जाती है कि मुझे हर चीज़ के बारे में लाइक पता करने के लिए सबसे पहले मैं गूगल पे ही जाता हूँ, कॉमन सी बात है। तो अगर आप ये माइंडसेट रखोगे कि भाई मेरी एज हो चुकी है, फिफ्टी प्लस हूँ मैं और मैं ये चीज़ें नहीं सीख सकता, तो सबसे पहली कमी तो ये काउंट होती है। दूसरी कमी काउंट होती है सिस्टम के ऊपर बिलीव ना करना। सिस्टम के ऊपर बिलीव मतलब वो लोग ये मानने को ही तैयार नहीं होते काफ़ी लोग कि भाई ऑनलाइन बैठकर भी पैसा कमाया जा सकता है। ऑनलाइन की मैं बात करूँ ना तो आज ऐसा ऐसा टाइम आ चुका है कि छोटे-छोटे बच्चे लाइक इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब पर अपने चैनल्स या क्रिएट करके लाखों रुपए महीना कमा रहे हैं। और जो इंसान पचास साल, साठ साल बेचारा मेहनत करने के बाद अभी पचास हज़ार रुपये महीना कमा पाता है, वो इंसान उनके सामने कहीं भी नहीं टिक पाता। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऑनलाइन को अभी से ही यहाँ पे काम करना चालू कर दिया है। आने वाला फ्यूचर ऑनलाइन बिजनेस का ही होने वाला है और वो आप देख भी रहे होंगे, सब कुछ आज के समय ऑनलाइन हो चुका है। आप एक छोटी सी चीज़ से लेकर बड़ी से बड़ी चीज़ ऑनलाइन कर सकते हो, तो पैसा भी ऑनलाइन कमाया जा सकता है, ये बात ध्यान रखना। पहले ही पिक्चर क्लियर होनी चाहिए माइंड के अंदर। देन सेकंड स्टेप काउंट हुआ। थर्ड स्टेप की बात करें, फंड मैनेजमेंट। फंड की बात करें, अगर बात की जाए तो फंड की, तो ये जो इंसान होता है, ये इंसान किसी भी ऑनलाइन बिजनेस में ज़्यादा पैसा रखना, इन्वॉल्वमेंट रखना ही नहीं चाहता। क्यों? ये चीज़ मैंने नोटिस किया, उनको बोलो कि ट्रेडिंग करनी है, पहली बात तो ये है उनके माइंडसेट में पिक्चर ये रहती है ट्रेडिंग मुझे आती नहीं है, और किसी ने बोल दिया होगा कि ये जुआ है तो भाई फिर तो वो कभी भी नहीं करेंगे। क्यों? हंड्रेड लोग मार्केट में काम कर रहे हैं तो नब्बे लोग पैसा गंवाते हैं, और ये दस लोग बेचारे पैसा कमाते हैं। हम लोग इन नब्बे लोगों के बीच में रहते हैं ज़्यादातर टाइम। यही तो होता है ना, मेरे पड़ोसी, मेरे आसपास के लोगों में से भाई मैंने भी लॉस करा है, मैंने भी लॉस करा है, मैंने भी लॉस करा है, यही बातें सुनते रहते हैं। तो हमारे कॉन्शियस से सबकॉन्शियस माइंड में यही बातें जाती हैं कि भाई यहाँ तो मैक्सिमम लॉसेज ही होता है, और लॉसेज होता है लाइक जुआ बताते हैं हम इसको, क्यों भाई पता ही नहीं क्यों ऊपर जा रहा है। अरे भाई उसके पीछे रीजंस होते हैं, उसके पीछे टेक्निकल एंड फंडामेंटल रीजंस होते हैं, बट हमने कभी टेक्निकल और फंडामेंटल को जानने की कोशिश की हो तभी तो हम ट्रेडिंग की तरफ फोकस करेंगे। अभी जो दस परसेंट लोग होते हैं भाई ये क्या है, ये हमारे आसपास के लोग होते ही नहीं है, ये पहले से ही मोटी पार्टी काउंट कर सकते हो, जिस कारण बोल सकते हो ये हमारे हाथों से बहुत दूर होते हैं। इनके पास तक कैसे पहुंचा जा सकता है? इनके द्वारा लिखी गई जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उनके द्वारा लिखा जा सकता है, देखा जा सकता है कि ये लोग क्या सोचते हैं। आप एक चीज सोचो, एक बंदा साल भर में सौ करोड़ कमा रहा है, ठीक, वो बंदा आपसे मिलने तो नहीं आएगा ना अगर आप पचास हजार एक लाख की सैलरी लेते हो तो वो बंदा आप तक कैसे आ पाएगा? अगर उस इंसान ने अपनी लाइफ को रिप्रेजेंट किया एक बुक के अंदर कि भाई मेरे साथ में ये प्रॉब्लम थी, मैंने ये चीज़ें की हैं, ऐसे ऐसे काम किया। अब बात आ जाती है, हम उन बुक्स को भी पढ़ना पसंद नहीं करते हैं जो उन लोगों की लाइक प्रॉब्लम्स को यहाँ पे शो करे और हम उनसे रिलेट कर पाए कि यार ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी तो आ रही है ना, ये प्रॉब्लम मेरे साथ भी तो काउंट हो रही है। ये बातें हमें पता ही नहीं लग पाती क्योंकि बुक्स पढ़ने की आदत नहीं होती, चवन्नी हम खर्च करना चाहते नहीं, ये भी प्रॉब्लम काउंट होती है। इस कंडीशन में आकर इस पर्टिकुलर एज के पर्सन्स के अंदर कोई बुरा मत मानना, मैं बिल्कुल वो बातें बता रहा हूँ जो चीज़ें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्रिएट करती है। अगर आप इनमें से नहीं हो, आप बहुत अच्छी बात है, आप जरूर ग्रो करोगे, बट उन लोगों के लिए जो लोग इस पर्टिकुलर एज के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है, ये प्रॉब्लम मेन आती है। तो आपको करना क्या है, आपको समझना है कि काम करना कैसे होता है, मार्केट में काम क्यों किया जाता है। ये नाइन्टी परसेंट लोगों को नुकसान होता क्यों है? बिकॉज अनप्रोफेशनल लोग होते हैं। इसके अंदर सारी दुनिया के लोग काउंट कर सकते हो। एक छोटी सी मजदूरी करने वाला इंसान भी जो दिन का हज़ार रुपये पाँच सौ रुपये कमा रहा है, वो इंसान अगर ट्रेडिंग करेगा और विदाउट एनी प्रोफेशनल लाइक उसके पास में कोई नॉलेज नहीं है, उसको पता ही नहीं है कि क्या चीज़ें होती हैं, तो वो क्या करने वाला है आप खुद सोच सकते हो। ये बंदे क्या होते हैं, इनके पास पैसा भी होता है, इनके पास नॉलेज भी होती है, इनके पास स्ट्रैटेजीज भी होती है, इनको पता होता है कि मार्केट में पैसा जो बनता है वो कैसे बनता है। ये इंसान क्या करता है, ये हजार रुपए लेकर आता है और बात करता है दस हजार रुपए कमाने की। देखो डिफरेंस बहुत ही सिंपल सा है, सामने बोल रहा हूं। ये बंदा क्या करता है, ये बंदा लेके आता है एक लाख रुपए, ठीक है, ये बंदा एक लाख रुपए लाता है और कहता है मुझे एक हजार रुपए कमाना है। अब आप खुद सोचो मैथमेटिकली, आप तो कहोगे यार ये तो बहुत ही खतरनाक जगह है, तो ये वाले बंदे इसलिए लॉस कराते हैं बिकॉज बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लेके आते हैं, ये बात ध्यान रखना। और ये बंदे पैसा क्यों कमाते हैं, क्योंकि ये पैसा तो लेके आते हैं, इनके पास में सेफ्टी के लिए स्ट्रैटेजीज होती हैं। और यही स्ट्रैटेजी भाई मैं भी यूज़ करता हूँ। मैं आपको साफ बता देना चाहता हूँ, मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आप करेंसी ट्रेडिंग कर रहे हो, आप एक लाख रुपए के फंड को यूज़ कर रहे हो, तो एक लाख में से केवल बीस हज़ार रुपये की आपको ट्रेड डालनी होती है, जो कि दस लॉट के अंदर आप काम कर सकते हो। ये चीज़ें मैं हमेशा बोलता हूँ। रीज़न यही है, मैं भी ऐसी चीज़ें देख कर, लाइक देखो हम इंडिया वाले हैं, अगर हम ये चीज़ देखकर पता ना लग पाए कि भाई एक सक्सेसफुल और एक कह सकते हो नॉन सक्सेसफुल पर्सन है, उसमें क्या डिफरेंस है और सक्सेसफुल पर्सन करता क्या है, अगर वो चीज़ हम कॉपी भी नहीं कर पा रहे ना, तो भाई चुल्लू भर पानी में डूब मरने वाली बात हो जाती है। अगर हमें सारे स्टेप्स पता है कि भाई देखो ये काम, ये काम, ये काम इस तरीके से करने से प्रॉफिट बनता है, और फिर भी हम उस चीज़ को फॉलो नहीं कर सकते, तो हमें कोई भी कुछ भी कुछ नहीं करके दे सकता। सिंपल सी बात है, जिम जाएंगे तो भाई शरीर बनेगा, हमें पता है, बट हम जाते नहीं है। क्यों नहीं जाते? कॉमन सी बात आती है, वो खुद से पूछो। ये सारी बातें हैं, मैं खुद उसमें भी मैं भी आता हूँ, कॉमन सी बात है। तो ये बातें हमें पता होनी चाहिए, सक्सेसफुल होने के लिए हमें क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, सब पता है। हम लोग यहाँ पर वो चीज़ करने की फोकस ही नहीं करते। सो इन दोनों एज ग्रुप वाले पर्सन्स के लिए जो स्ट्रैटेजी काउंट हुई बड़ी सिंपल सी है भाई। इंट्राडे आपको नहीं करना अगर आप नए हो, और इंट्राडे वो लोग करते हैं जो लोग प्रोफेशनल हो जाते हैं, लाइक कह सकते हो पाँच साल चार साल का एक्सपीरियंस उनके पास आ जाता है, देन वो उसको इंट्राडे को यूज़ करना समझ जाते हैं। आपको बताना चाहूँगा दुबई के अंदर लाइक जॉकीज होते हैं काफ़ी सारे, जो है ना वहाँ पे ट्रेडिंग कंपनीज होती है दुबई के अंदर। वहाँ पे क्या है, जॉकीज नाम की एक जॉब होती है। वो लोग दिन में इतने ऑर्डर पेस्ट करते हैं, इतने ऑर्डर वहाँ पे डालते हैं कि दिन के बहुत बड़े अमाउंट का कह सकते हो, बहुत छोटे छोटे अमाउंट के साथ कह सकते हो कि भाई अभी हंड्रेड रुपीज़ का शेयर था तो हंड्रेड रुपीज़ एंड ट्वेंटी पैसा होते ही एग्जिट, लाइक इतनी जल्दी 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 ट्रेड करते हैं। तो वो लोग बनने में, लाइक वो जॉब करने में जो प्रोफेशनलिज्म आता है ना, वो आठ से दस साल की जॉब के अंदर आता है, बात ध्यान रखना। और हम लोग क्या कोशिश कर रहे हैं कि स्कैल्पिंग हम लोग खुद ब खुद कर लें, सिंपल सी बात है। और एक बात और ध्यान रखना, अब आने वाले समय के अंदर आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपकी जो स्ट्रैटेजी है वो एल्गो के ऊपर शिफ्ट करनी पड़ेगी ही पड़ेगी। रीजन है कि मार्केट में कुछ टाइमिंग के चेंजेस भी आने वाले हैं, और इतना लंबा अगर आप बैठोगे तो भाई कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको मिल जाएगी। जैसे मैंने आपको बताया है कि मार्केट में क्या-क्या चीज़ें होती है, हमारी टाइम वैल्यू, हमारी मनी वैल्यू, हमारी एनर्जी वैल्यू और हमारी हेल्थ वैल्यू। तो कॉमन सी बात है, हमें इन सब पे फोकस करना है कि हमारी टाइम वैल्यू भी बची रहे। पता लगा सुबह से शाम तक हम ट्रेडिंग ही कर रहे हैं, तो भाई ये जो ट्वेंटी प्लस की एज है ना, इसके अंदर ये बात ध्यान रखना। ये इंसान तो कर सकता है, फिफ्टी प्लस एज है, इनके पास में वर्क है, इन्हें पता है कि हम क्या कर रहे हैं, टाइम वैल्यू बचा सकता है। मनी वैल्यू कमाने के लिए शेयर मार्केट इन्वॉल्वमेंट है, एनर्जी वैल्यू के लिए आप एक्सरसाइज कर सकते हो। हेल्थ वैल्यू की बात की जाए, जब मार्केट सुबह से रात तक चलेगी तो कॉमन सी बात है उस कंडीशन में ये हेल्थ वैल्यू भी काफी ज्यादा इंपैक्ट डालेगी। ये बात हम लोगों को समझनी जरूरी हो जाती है। सो, इनके लिए सिंपल सी स्ट्रेटेजी, वो चीज फोकस करो, प्रैक्टिस करो, सिंपल बात है। इनके लिए सिंपल सी बात यह आ जाती है कि आप अपने फंड को कैसे यूज करना है उस पर फोकस करो। रिटर्न जो है एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ रिटर्न निकलता है, वो फोकस करो। आप लोग फोकस इस बात पे करो कि ट्रेडिंग करनी है हम लोगों को मैक्सिमम स्विंग ट्रेड्स, ठीक, पोजिशनल ट्रेड, ठीक, उसी के साथ में हो सके तो ऑप्शन सेलिंग पे फोकस करो। ये तीन चीजें हैं जहां से एक्चुअल में पैसा बनता है और बहुत ही सेफ तरीके से पैसा बनता है। बिकॉज यहाँ पे रीजन बड़ा सिंपल सा है, आपने पूरा फंड चुका दिया है, जो आपने चीज खरीदी है उसके आप मालिक हो, प्लस आपके पास में यहाँ पे कह सकते हो टाइम वैल्यू भी अवेलेबल होती है, तो इस कारण यहाँ पे प्रॉफिटेबल होने के फैक्टर बढ़ जाते हैं। ये दो फैक्टर मैं अपने, अगर मुझसे कोई पूछे ट्रेडिंग में प्रॉफिट होने का मेन रीजन क्या होता है, तो अगर हमारे पास फंड है और हमारे पास जो हमने ट्रेड लिया उसके अंदर समय है, देन हमें प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। सोचो मैं आपको बोलूं कि आपने एक ट्रेड लेनी है और आपके पास अगर पैसे नहीं है और आपके पास समय नहीं है, मतलब विद इन फाइव मिनट आपको ट्रेड क्लोज करनी है, अदरवाइज आपकी ट्रेड ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी। आपके अकाउंट में वन लाख थे, आपने टेन लाख रुपीस की ट्रेड ली है और विद इन फाइव मिनट के अंदर आपको ट्रेड बंद करनी है। मैं कहता हूं टेंशन के अंदर आ जाओगे, बीपी बढ़ जाएगा कुछ ही समय के अंदर। अब अगर मैं इसको बढ़ा दूं, मैं बोलूं भाई देखो ये चीज तुम्हारी ही है, तुम इसको आज बेचो या एक साल बाद बेचो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपके पास समय भी बहुत है, तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि तुम वहां पर जीत जाओगे मेरे भाई। ये फंडामेंटल थ्योरी है प्रॉफिटेबल स्ट्रेटजीज काउंट करने की, और ये चीज हम करेंसी में भी इन्वॉल्व करते हैं। और Forex market में पैसा बनता क्यों है पता है? फोरेक्स इंटरनेशनल की मैं बात करूं तो वहां पे तो चौबीस घंटे पांचों दिन जो काम किया जाता है उसके अंदर अच्छी बात यह है आपको लीवरेज मिल जाता है। लीवरेज मिल जाता है कि आपके पास अगर मान लो सौ रुपए हैं तो आप वहां पे हजार रुपए छोड़ो, आप वहां पे बहुत बड़े अमाउंट के साथ ट्रेड कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मुद्दा आ जाता है कि जब हम यहां पर टाइम की बात करें तो यहां पर टाइम वैल्यू की भी कोई दिक्कत नहीं होती। बट अगर इंडियन मार्केट की हम बात करें, आप इंट्राडे करोगे, स्कैल्पिंग करोगे, अपने फंड से ज्यादा फंड को यूज करते हुए और टाइम वैल्यू कम होगी तो भाई वहां पे लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। और शेयर मार्केट टोटली ट्वेल्थ क्लास में हम लोगों को अगर आप बेसिकली मैथ लेते हो तो उसमें प्रोबेबिलिटी सिखाई जाती है, वो पूरा कॉन्सेप्ट यहां पे इंप्लीमेंट होता है। शेयर मार्केट में मैं उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को बड़े इजीली कनेक्ट कर पाता हूं कि सारा गेम तो यार प्रोबेबिलिटी पे गेम प्ले हो रहा है। अगर मुझे दिख रहा है कि न्यूज पॉजिटिव, सब कुछ पॉजिटिव, ट्रेंड पॉजिटिव, तो ट्रेड लेने में दिक्कत कहां आती है? दिक्कत आती है फंड वैल्यू के साथ में, दिक्कत आती है टाइम वैल्यू के साथ में। और लोगों को ये बातें समझ में पता है कब आती है? जब उनका पूरा फंड गायब हो जाता है। ज्ञान तब आता है जब कुछ सब कुछ चला जाता है, और उस ज्ञान का उसके बाद कोई फायदा नहीं है। ये बात भी ध्यान रखना, ज्ञान आने का फायदा तभी है जब हम उस चीज में फील्ड में उतरना चाहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं चार साल पांच साल कर रहे हैं, बट गलतियां कर करके खुद पे सीख रहे हैं। भाई चाणक्य ने खुद बोला कि अगर तुम सारी गलती खुद पे करोगे तो लाइफ छोटी पड़ने वाली है। तो आपके सामने जितने लोग हैं ना जो गलती कर चुके हैं, वो नाइंटी परसेंट लोग जो नुकसान कराते हैं और दस परसेंट जो प्रॉफिट कमाते हैं, खुद बैठकर आंख बंद करके दिमाग लगाओ कि नाइंटी परसेंट लॉस क्यों कराते हैं और ये दस परसेंट प्रॉफिट क्यों कमाते हैं। इसके साथ ही आपके सारे आंसर क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि ट्रेडिंग का मतलब केवल ट्रेडिंग नहीं है। यहाँ पे साइकोलॉजिकल गेम मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप पैसे के बारे में सोचते कैसे हो, पैसे को कितनी वैल्यू देते हो, उसको जेब में रखते हो और सिर पे रखते हो कि अपने सिर पे चढ़ा रखा है, घमंडी हो गए हो। कॉमन सी बात है यार, ये सारे फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कैसे आपकी फाइनेंशियल लाइफ रहने वाली है। ये बात क्लियर हो गई होगी दोनों के लिए, जिसकी एज ट्वेंटी के आसपास है, जिसकी एज फिफ्टी के आसपास है। तो आप दोनों लोग ये बात समझो एंड अपनी फोकस करो कैसे स्किल्स को इंप्रूव कर सकता है। सो I wish ये बातें मैंने अच्छे से समझा दी होंगी। इसी के साथ में किसी का कोई क्वेश्चन हो तो ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. किसी का भी कोई किसी तरीके का कोई क्वेश्चन है ना तो आप यहाँ पे हाई करके मैसेज भेज सकते हो, आपको वहाँ पे पूरी डिटेल शेयर कर दी जाएगी, अपने क्वेश्चन को वहाँ पे फिल कर सकते हो एंड आपका आंसर वहाँ पे दे दिया जाएगा। आप अगर हमारे Discord सर्वर पे ज्वाइन करना चाहते हैं तो Discord सर्वर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हो। पिन कमेंट में भी मैंने सारी डिटेल डाली हुई है।
ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक कर सकते हो, नहीं पसंद आई हो तो डिसलाइक भी कर सकते हो। और किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करो, मैं आपके इस क्वेश्चन का जवाब जल्द से जल्द देने की भरपूर कोशिश करूंगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। I wish कि आज का टॉपिक कि क्या क्या चीज़ें होती हैं वो क्लियर हो गया होगा आपको।